Good morning class BA part second political science paper first प्रमुख राज्य व्यवस्थाएँ। यूनिट फोर्थ चीन का संविधान और आज के लेक्चर का टॉपिक है चीन की न्याय व्यवस्था। चीन की न्याय व्यवस्था पाश्चात्य न्याय व्यवस्था से बिल्कुल अलग है। इसका प्रमुख कारण यह है कि साम्यवादी कानून और परंपरागत कानून की धारणाओं में आधारभूत अंतर है। परंपरागत सिद्धांत के अनुसार कानून मानवीय आचरण के सार्वभौम नियम है। ये भौतिक दशाओं से स्वतंत्र और निष्पक्ष होते हैं, जबकि साम्यवादी मान्यता के अनुसार कानून एक वर्गीय धारणा है और यह वर्ग की वह इच्छा है जो संविधि का रूप धारण कर चुकी हो। चीन की न्याय व्यवस्था का स्वरूप वैधानिक न होकर राजनीतिक है। अब हम देखते हैं चीन की न्याय व्यवस्था की प्रमुख विशेषताएँ। फ़र्स्ट पॉइंट है साम्यवादी वैधानिकता का सिद्धांत। पश्चिमी प्रजातंत्रीय देशों की मान्यता यह है कि राज्य और कानून समस्त जनता के हितों की रक्षा के साधन होते हैं, लेकिन साम्यवादी विचारधारा के अनुसार राज्य एक ऐसा यंत्र है जिसका कार्य एक विशेष प्रकार के सामाजिक संगठन की स्थापना व उसकी रक्षा करना है। उसके विचार अनुसार पूंजीवादी सामाजिक संगठन की रक्षा पूंजीवादी राज्य द्वारा ही संभव होती है, क्योंकि राज्य के कानून राज्य की आज्ञाएँ होती है, अतः कानून का स्वरूप भी राज्य के स्वरूप के अनुसार ही होता है। इस दृष्टिकोण के अनुसार कानून शक्तिशाली वर्ग की इच्छा मात्र होती है, जिसे अधिनियम का स्तर दे दिया जाता है। कानून के स्वरूप के संबंध में ये जो साम्यवादी मान्यता है, उसी पर साम्यवादी चीन की कानूनी व्यवस्था भी आधारित है। वहाँ इस बात को स्वीकार नहीं किया जाता है कि राज्य के आर्थिक तथा सामाजिक ढांचे से अलग शाश्वत न्याय के किन्हीं सिद्धांतों पर कोई कानूनी व्यवस्था आधारित हो सकती है।
वह यह मानकर चलती है कि कानून शासक वर्ग की इच्छा की अभिव्यक्ति के साधन मात्र होते हैं और एक समाजवादी राज्य में कानून ऐसे होने चाहिए जिनसे श्रमिकों तथा उनके अधिनायक तंत्र के हितों की सुरक्षा हो सके। साम्यवादी चीन की विधि और न्याय संबंधी धारणा में प्राकृतिक कानून अथवा राज्य के विरुद्ध सुरक्षा का व्यक्ति का अधिकार, इन विचारों के लिए कोई स्थान नहीं है। साम्यवादी चीन में इस विचार को मान्यता प्रदान की गई है कि कानून हमेशा ऐसा होना चाहिए जिससे साम्यवाद की जड़ें अधिक से अधिक मजबूत हो सके, चाहे उसके लिए व्यक्ति को पूर्णतया राज्य के अधीन क्यों न बना दिया जाए, यानी कि व्यक्तिगत स्वतंत्रता कोई मायने नहीं रखती। सेकंड पॉइंट है न्यायपालिका पर साम्यवादी दल का नियंत्रण। पश्चिमी प्रजातंत्रों में शासन के अन्य अंगों से न्यायपालिका की पृथकता और न्यायाधीशों की स्वतंत्रता तथा निष्पक्षता विधि के शासन और नागरिक स्वतंत्रता की रक्षा के लिए नितांत अनिवार्य समझे जाते हैं और न्यायपालिका को राजनीतिक दबावों से मुक्त रखने के लिए पूर्ण व्यवस्था की जाती है। परंतु साम्यवादी देशों में न्यायपालिका के द्वारा व्यक्ति की स्वतंत्रता के स्थान पर समाजवादी व्यवस्था के रक्षक का कार्य किया जाता है। पश्चिमी प्रजातंत्र इस मान्यता पर आधारित है कि व्यक्ति और राज्य के बीच न्यायोचित संघर्ष की स्थिति उत्पन्न हो सकती है, लेकिन साम्यवादी विचारधारा जिसे चीन में स्वीकार किया गया है, उस विचारधारा की यह धारणा है कि सरकार जनता ही है और शासन के विरुद्ध किया गया कोई भी कार्य जनता के विरुद्ध किया गया कार्य होने के कारण क्रांति विरोधी और प्रतिक्रियावादी है। और व्यवस्थापिका तथा कार्यपालिका के समान ही न्यायपालिका का भी कर्तव्य है कि वह इस प्रकार के क्रांति विरोधियों और प्रतिक्रियावादियों का दमन करें।
नेक्स्ट पॉइंट है लोक उत्तरदायित्व। पाश्चात्य राज व्यवस्थाओं में न्यायाधीशों की नियुक्ति कार्यपालिका द्वारा की जाती है, परंतु वे व्यवस्थापिका या कार्यपालिका के प्रति उत्तरदायी नहीं होते। लेकिन चीन में न्यायाधीशों के संबंध में लोक उत्तरदायित्व के सिद्धांत को अपनाया गया है। चीनी संविधान के अनुच्छेद 128 के अनुसार जन न्यायालय अपने अपने स्तर पर जनवादी कांग्रेस और उनके स्थायी अंग यानी स्थायी समिति के प्रति उत्तरदायी है। विभिन्न स्तरों पर जनवादी कांग्रेस द्वारा जनवादी न्यायालय के अध्यक्षों की नियुक्ति की जाती है और पदच्युति की जा सकती है। व्यवस्थापिका के प्रति न्यायाधीशों का उत्तरदायित्व समाजवादी व्यवस्था वाले देशों का विशिष्ट सिद्धांत है। नेक्स्ट पॉइंट है समझौते और मध्यस्थता की प्रणाली। चीन की न्याय प्रणाली की एक प्रमुख विशेषता समझौते और मध्यस्थता की प्रणाली है। सामान्य किस्म के झगड़ों का निपटारा करने के लिए प्राथमिक न्यायालय के निरीक्षण में समझौता समितियाँ स्थापित की जाती है। इन समितियों में जनता के निर्वाचित प्रतिनिधि होते हैं और ये समितियाँ वादी और प्रतिवादी की सहमति से बहुत बड़े पैमाने पर छोटे छोटे झगड़ों का निपटारा करती है। इनसे ये फ़ायदा है कि एक तो न्यायालयों का कार्यभार कम हो जाता है तथा वादी और प्रतिवादी को भी लाभ पहुँचता है। इन समितियों के निर्णय की अपील न्यायालय में भी की जा सकती है। नेक्स्ट पॉइंट है कानूनी पेशे का समाजवादीकरण। साम्यवाद की स्थापना के पूर्व कानूनी पेशे के लोग संपत्तिशाली वर्ग से आते थे और इस कारण क्रांति के बाद शुरू के दिनों में कानूनी पेशे को शत्रुता की दृष्टि से देखा गया, परंतु उन्नीस सौ चौपन के लगभग कानूनी पेशे के प्रति सरकारी रवैये में बदलाव हुआ। कानूनी पेशे से संबंधित नियम बनाए गए और इस पेशे को सहकारी आधार पर गठित करते हुए वकील संघों, बार एसोसिएशंस का निर्माण किया गया। इन संघों द्वारा कानूनी परामर्शदात्री कार्यालयों की स्थापना की गई।
इन कार्यालयों की आय से संबंधित वकीलों में उनके कार्य की मात्रा और योग्यता अनुसार बांट दिया जाता है। इस प्रकार कानूनी पेशे के संबंध में अर्ध सरकारी व्यवस्था को चीन में अपनाया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है न्यायालयों की पिरामिड जैसी रचना। चीन की न्याय व्यवस्था का संगठन एकीकृत आधार पर किया गया है और जनवादी केंद्रवाद का सिद्धांत न्यायपालिका पर भी लागू होता है। संविधान द्वारा सर्वोच्च जन न्यायालय, स्थानीय जन न्यायालय और विशेष न्यायालय, इन तीन स्तरीय ढांचे को एक ही सूत्र में पिरोया गया है। प्रोक्यूरेटोरियल विभाग किसी न्यायालय में मुकदमा ले जा सकता है और सर्वोच्च जन न्यायालय को स्थानीय न्यायालयों और विशेष न्यायालयों की कार्यवाही के निरीक्षण नियंत्रण का अधिकार है। इस प्रकार समाजवाद, समाजवादी क्रांति और समाजवादी वैधानिकता को मजबूत करने की दृष्टि से यह व्यवस्था अपनाई गई है। नेक्स्ट पॉइंट है न्यायाधीशों का निश्चित कार्यकाल के लिए निर्वाचन। सामान्यतया ऐसा माना जाता है कि न्यायाधीशों को कार्यपालिका द्वारा जीवन पर्यंत या उनकी सेवानिवृत्ति की आयु तक के लिए नियुक्त किया जाना चाहिए, परंतु चीन में यह व्यवस्था अलग है। वहाँ न्यायाधीशों को वहाँ की व्यवस्थापिका जनवादी कांग्रेस तथा उसकी स्थायी समिति के द्वारा पाँच वर्ष की अवधि के लिए निर्वाचित किया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है न्यायिक पुनर्विलोकन नहीं। चीन की न्यायपालिका न केवल स्वतंत्र नहीं है, वरन उसकी स्थिति भी महत्वपूर्ण नहीं है। उसे संविधान और कानून की व्याख्या करने की वह शक्ति प्रदान नहीं की गई है जो सामान्यतया अन्य राज्यों में न्यायपालिका को प्राप्त होती है।
चीन में न्यायपालिका की स्थिति काफ़ी कमज़ोर है। कानूनों की व्याख्या करने की शक्ति सर्वोच्च न्यायालय को प्रदान करने के बजाय जनवादी कांग्रेस की स्थायी समिति को प्रदान की गई है। इस प्रकार न्यायपालिका संविधान के संरक्षक और नागरिक अधिकारों के रक्षक के रूप में कार्य नहीं कर सकती है। न्यायपालिका की स्थिति को कमज़ोर बनाने वाला एक अन्य तथ्य यह है कि चीन में बंदी प्रत्यक्षीकरण की व्यवस्था नहीं है। अगली जो विशेषता है वो है कि खुली न्यायिक कार्यवाही। चीनी संविधान में लिखा है कि चीन में जनवादी न्यायालयों के अधिवेशन गुप्त रूप से न होकर सब लोगों के सामने हो, यानी कि वहाँ न्यायिक कार्रवाई खुले रूप में होती है। परंतु जिन मुकदमों से देश की रक्षा खतरे में पड़ती है, केवल उनकी सुनवाई ही गुप्त रूप से की जा सकती है। वे मुकदमे जो खुले तौर पर होते हैं, उनमें जनता के किसी भी व्यक्ति को न्यायालय में न्यायाधीश के सम्मुख अपने विचार प्रस्तुत करने का अधिकार है। अपराधी को अपनी रक्षा का अधिकार है। और जो लास्ट विशेषता है वो है स्थानीय भाषा में कार्य संचालन। सामान्यतया न्यायालयों में एक या दो भाषाएँ ही वैधानिक रूप से मान्य होती है, परंतु चीन के नागरिकों को न्यायालयों में अपनी भाषा में अपना पक्ष प्रस्तुत करने की स्वतंत्रता दी गई है, यानी कि नागरिक अपनी भाषा में न्यायालय में अपना पक्ष रख सकते हैं। यदि कोई व्यक्ति किसी स्थानीय न्यायालय में प्रयुक्त होने वाली भाषा से अनभिज्ञ है तो न्यायालय उसके लिए दुभाषिए का प्रबंध करता है। क्षेत्रीय या स्थानीय न्यायालयों में कार्यवाही वहाँ की स्थानीय भाषा में चलाई जाती है। तो ये थी चीन की न्याय व्यवस्था की विशेषताएँ। आज के लिए इतना ही। धन्यवाद।